जब हम अपने बच्चों को इस तरीके से लंच बॉक्स देते हैं ना तो बच्चे पूरा लंच बॉक्स फिनिश करके आते हैं, उनको बहुत टेस्टी लगता है। जब हम खाने में कुछ कुछ नई वेरिएशन डालते हैं, कुछ कुछ चेंजेस करते हैं, तो वो बच्चों को भी पसंद आता है और बड़ों को भी पसंद आता है। तो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैं आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ आपके सामने। मैं आज एक लंच बॉक्स की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, जो कि बहुत हेल्दी है और टेस्टी बहुत है और एकदम सिंपल, कम मसाले से बनने वाला है। तो मैंने ले ली एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया मैंने देसी घी। मैं कोशिश करती हूँ जब भी अपने बच्चों के लिए कुछ बनाऊँ या टिफ़िन में उनको दे रही हूँ तो थोड़ा सा मैं देसी घी का इस्तेमाल ही करना पसंद करती हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, ये मेरा तरीका है तो मैं अपना तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने घी डाल दिया इसमें और घी को मेल्ट होने दिया है। ये मैंने देसी घी लिया है। मैं बच्चों को रिफाइंड वगैरह थोड़ा कम ही देती हूँ और तेल मसाले भी ज़्यादा उतने नहीं होते हैं खाने में। तो ये डाल दिया मैंने एक छोटा चम्मच इसमें राई डाल दी है। जी हाँ, ये राई है जिससे हम अचार वगैरह बनाते हैं। और इसमें डाल दिया मैंने कड़ी पत्ता, थोड़ा सा मैंने ले लिया कड़ी पत्ता, फ्रेश कड़ी पत्ता है, मैंने पेड़ लगाया हुआ मेरे पास है तो मैंने डाल दिया है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज कट कर लिया, प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे और इसको हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेंगे, यानी कि हल्का सा गुलाबी हो जाएगा ना ये, इतना ही हमें इसको भून लेना है। और भूनने के बाद हम क्या करेंगे, अपने बाकी बाकी की चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। एक सिंपल सा लंच बॉक्स और हेल्दी भी है। आप इसको अपने बच्चों को बना के खिलाइए, बड़े भी खा खा सकते हैं, मतलब कोई भी पर्सन इसको खा सकता है। ये इतना टेस्टी लगते हैं राइस कि आप आपका मन करेगा कि मैं इनको रोज़ बना के खाऊं। ये मैं गारंटी से आपको बोल सकती हूँ, आपको ये बहुत पसंद आएंगे। एक बार आप इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इस तरीके से आप बनाओगे ना तो बहुत टेस्टी आपके फ्राइड राइस बनकर रेडी हो जाएंगे और बिल्कुल कम मसालों में। ये देखिए मैंने थोड़ी सी बीन्स कट करके रखी तो मैंने वो भी इसमें ऐड कर दी है। चार से पाँच बीन्स हो गई, तो बीन्स को भी हम प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें कोई मसाला वगैरह नहीं ऐड करेंगे हम। मसाले तो खैर मैंने इसमें ऐड किए ही नहीं हैं। मैंने सिर्फ इसमें तीन चीज़ों से बनाया, नमक, मिर्ची और हल्दी। चौथा मसाला मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया और ये इतने टेस्टी, इतने यम्मी बने थे ना गाइस कि मैं क्या ही बताऊँ, बहुत टेस्टी और बच्चे तो बहुत खुश हो गए। तो थोड़ा सा डाल दिया मैंने हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच के, और आधा छोटी चम्मच डाल दिया मैंने इसमें लाल मिर्ची पाउडर। आप तीखा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, मैंने थोड़ा कम ही रखा है क्योंकि मैं बच्चों को ये टिफ़िन में दे रही हूँ। आप अगर बच्चों को नहीं दे रहे हैं, अपने लिए बना रहे हैं, तो आप इसमें हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो मैंने चावल बॉईल करके रखे हुए थे वो डाल दिए हैं। ये मैंने बेसिकली कुकर में बॉईल किए थे। आप फ्रेश चावल भी ले सकते हैं, जो अभी ताज़े बनाए हुए वो भी, और लेफ्ट ओवर जो राइस होते हैं ना जो बच जाते हैं और बाद बाद में कोई नहीं खाते, तो उस टाइप से भी इसको बना सकते हैं, तभी भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इस तरीके से बनाकर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि आपके राइस कैसे बने हैं। तो हमने जो चावल इसमें डाले थे ना वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए मैंने कुकर में इसको बनाया था ना, थोड़ा जल्दी हो रखी थी, तो इसीलिए सुबह के टाइम तो बड़ी भाग दौड़ होती है, बच्चों का टिफ़िन देना, हस्बैंड का टिफ़िन देना, तो इसीलिए।
तो मैंने ये सारे ही चावल इसमें मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे हम नमक, क्योंकि हमने नमक नहीं ऐड किया है ना तो स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक और नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ गाइस, अगर आपको मेरे रेसिपीज़ थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कीजिएगा। तो नमक भी मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। नमक मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा देर इसको भून लेंगे, ऐसे ही मीडियम रखेंगे इसका गैस का फ्लेम और इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। और ये बहुत टेस्टी बनते हैं, बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं क्योंकि इसमें कुछ मसाला नहीं है, कुछ मिर्ची वगैरह नहीं है। हल्का सा डालेंगे इसमें शुगर पाउडर, हल्का सा खट्टा में और हल्का सा मीठा स्वीटी सा सोल्ट वो आता है ना इसमें टेस्ट, तो बहुत टेस्टी लगता है, मतलब मीठा मीठा सा आता है, हल्का सा ही, ज़्यादा नहीं। एक चौथाई चम्मच के करीब ही मैंने इसमें शुगर पाउडर डाला है। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, इसको जब हम इसको छोड़ देंगे ना तो ये पक जाएगा। ऑलरेडी हमारे चावल पके हुए हैं ही। और उसके बाद जो मैंने इसमें सब्जियां डाली, सब्जियां आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, इसमें सब्जियां ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, बट बच्चे सब्जियां उतनी खाना पसंद नहीं करते हैं, तो मैंने जितना हो सके उतना कम लेकिन टेस्टी बनाया है इसको। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने मूंगफली दाना भी इसमें डाल दिया, पीनट्स, जिससे कि प्रोटीन वगैरह भी अच्छे से होता है ना इनमें, तो बच्चे अच्छे से खा लेते हैं। मूंगफली बच्चों को पसंद होती भी है, मेरे बच्चों को तो पसंद है, मेरे दोनों ही बच्चे खा लेते हैं। मूंगफली मैं ऐसे फ्राई करके रख देती हूँ, कभी-कभी टिफ़िन में दे भी देती हूँ और वो ऐसे भी खा लेते हैं। इसमें कोई गर्मी कोई सर्दी कुछ नहीं है, बच्चों को जब पसंद आता है तो वो खाते ही हैं। चलिए हमारा टिफ़िन ये राइस रेडी हो चुके हैं, मैं बच्चों का टिफ़िन लगा लेती हूँ। तो अपने वही जो मैंने चावल बना के रखे वो इसमें रख दूँगी। और आप ये बच्चे बड़े किसी भी टाइम इसको खा सकते हैं, बहुत टेस्टी ये राइस लगता है। आप इसमें अपने मनपसंद गाजर, बीन्स, गोभी या फिर ये जो आते हैं शिमला मिर्च वगैरह वो भी ऐड कर सकते हैं, वो भी इसमें टेस्टी लगते हैं। बट शिमला मिर्च डालने से ना थोड़ा सा फ्राइड राइस का टेस्ट अच्छा नहीं आता। और मैंने काट लिया था खीरा, तो ये मैंने अपने बच्चों के टिफ़िन में खीरा रख दिया है। और इसमें रख दूँगी मैं अपने बेटी के टिफ़िन में जाएगा मेरे बनाना, क्योंकि मेरी बेटी को बनाना पसंद है लेकिन बेटा मेरा बनाना नहीं खाता है, तो उसके टिफ़िन में रख दूँगी मैं हैप्पी हैप्पी चार बिस्किट। तो ये देखिए मैंने यही आज अपने बच्चों को लंच दिया है। तो कैसी लगी मेरी आज ये आज की ये लंच की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। चलिए फिर खाइए खिलाइए और अपना फीडबैक मुझे दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय माता दी दोस्तों, जय श्री कृष्णा। और चलिए फिर मैं मिलती हूँ और अपने बच्चों को देती हूँ ये टिफ़िन। और कैसी लगी मेरी ये रेसिपी आप कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks thanks for watching.